जिले के बिचिवाडा धाना शेतर की रिजवा घाटी के निकट सुमबार रात किराना का सामान लेकर लोट रहे उन पचास वर्षिय व्रिद्ध को तेज बाइक सवार युवक नी चपेट में लेने में व्रिद्ध की मौत होने का मामला सामने आया है पुलिस ने शव कुजला स्पिताल की मोर्चरी में रखवाया गया मंगलवार को मृतक के परिजनों के मोर्चरी पहुँचने पर पुलिस ने पोस्मौटम की कारिवाही करवाई मृतक के पुत्र दिनेश ने पुलिस को लिखे तलेपोर्ट में बताया कि रिजवा खाटी के करफ से तेजगती से आ रहे बाइक सवार ने मेरे पिता जी सोमा परमार मीरा को टक्कर मार दी टक्कर के चलते सोमा परमार के सिर हाथ और पैर में गंभीर चोटे आई सूशना मिनले पर मौके पर सोमा परमार के परिजन मौके पर पहुंचे तथा 108 की मदद से डुंगरपुर सरकारी अस्पताल में पहुंचाए गया जहां सोमा परमार निद्दम तोड़ दिया पुलिस ने रिपोर्ट के आधार पर मामला दर्च कर आरोपी बाइक सवार युवक के तलाश शुरू कर दी वहीं पुलिस ने शव का पुसमोटम करवा कर शव परिजन को सुपूर्थ किया